Hello student, आज आपका topic है pillars, आपका ये सब 3 unit का parts है, ये भी, pillars, pillars क्या होता है, आज आपको हम बताएंगे आपका kitchen में pillars का क्या use है, आप इसको कैसे use करते हो, अधिकतर बच्छों को pillars के बारे में नहीं पता होता है, उनको पता तो होता है, बट ऐसे नहीं पता होता है कि इसका use कैसे करते हैं में लागे रगदू तो नहीं बता पाते हैं ठीक है मैंने एक बार आपसे क्लास में पोछा भी था किसी ने पिलर्स के बारे में नहीं बताया तो चलो मैं आपको आज पिलर्स के बारे में बताती हूं पिलर्स का वर क्या होता है आप की चन में कैसे यूज करते हैं औ थातू का बिलेड होता है जो स्टेनलेंज स्टील का बना होता है। iska हत्ता लकड़ी, प्लास्टिक या अन्ने किसी धातू का बना होता है। आजकल पिलर्स कही परकार के आता हैं, जिसे फल सब्सजियों को छिलना हों, उसे एक हत्वे हाथ में पकड़ कर तथा दूसरे हाथ में पिलर्स की साहता से छिला जाता है. पिलर्स को सबजी या फल की सतय पर रखकर हलके दपाव द्वारा उपर से नीचे की ओर छिला जाता है इस परकार की परिकिरिया द्वारा पूरे फल या सबजी को छिला जाता है छोटे फल या सबजी को हते हाथ में पकड़ कर छिला जाता है कि बड़े सब्जी को चोपिंग मोड पर बोड पर हलके हातों से च्हिला जाते हैं जो आपका पीलर्स होता है यहां होता है तरह के पील्रा नाइफ होते हैं बड़ी उपर कि च्षिल्का हुता ह Selfish person Land Borning. जो के अन्दर उतार नहीं उतारता को गुद्धा नहीं उतारता है इसे नोगे बच जाता है आपको अधर और चिल सकते हों और आप आप आसानी इसको छिल सकते हैं एक हाथ में सब्जिया लो और दूसरे हाथ में पिलर्स लो आराम से छिल सकते हो ठीक है ना और जो बड़े फल होंगे चोपिंग बोड होता है काटने वाला बोड होता है ठीक है जिस पर फल फ्रूट जैसे प्याज काटते हो या महिन कुछ भ इसके द्वारा गोल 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 फिर एक पूरी लेहर के रूप में काटा जाता है जो यह पिलर्स होता है यह क्या होता है सला देतू प्याज को काटने में विस्क को यूज किया जाता है और गोल गोल और फिर पूरी लेहर रूप से काटा जाता है आपका नेक्स्ट टोपिक फिर ग्रेटर्स